जी नमस्कार, मैं आशीष पांडे आप सबका स्वागत करता हूं arunekha study में। और आप लोग भी देख रहे होंगे कि मैं एक दो दिन से थोड़ा यूट्यूब पे नहीं आ रहा हूं और यहाँ वीडियो में भी आप लोग देख सकते हैं कि मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है और मैं काफ़ी व्यस्त भी हूँ इधर। और दो तीन रीज़न है क्योंकि कुछ एग्ज़ाम्स भी हैं और कल मेरा बर्थडे भी था तो उस वजह से भी मैं बिज़ी था और तबीयत भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब लग रही है मुझे अभी, तो इस वजह से मैं नहीं था। और मैं उन सब से माफ़ी भी चाहता हूँ जो कुछ लोग मेरे ईमेल पे और Telegram पे कांटेक्ट किए थे, मैं उनका देख नहीं पाया हूँ मेल या मैसेज, और एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाया क्योंकि मैं <clears throat> इतना ज़्यादा मतलब बिज़ी था और तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं स्क्रीन पे, मोबाइल स्क्रीन पे या लैपटॉप स्क्रीन पे देखना ही नहीं चाहता था, एकदम चिढ़न सी हो गई थी। इस वजह से मैं आप लोगों के साथ नहीं रह पाया। लेकिन हाँ, उसके पहले मैं जितने लोगों का मेल या मैसेज आया मैं सबका एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की कोशिश किया हूँ और 90 प्लस लोगों का मैं डाउनलोड करके भेज दिया हूँ। तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं कि आज आप सबको भी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि कल एक नोटिस आया था राजस्थान बोर्ड से कि आपका रीट का जो एग्ज़ाम है वो फरवरी में होने वाला है और वो तीन दिन चलेगा फरवरी में, पच्चीस फरवरी से शायद चलेगा अट्ठाईस फरवरी तक, और जिसका जो फॉर्म है वो फिल होना शुरू हो जाएगा आपका इक्कीस दिसंबर से और ये चलेगा उन्नीस जनवरी तक। मतलब करीब करीब एक महीने फॉर्म फिल होगा और उसके एक महीने बाद से आपका पेपर शुरू हो जाएगा। ये इसमें मतलब अगर ध्यान से देखें तो यही है, करीब करीब एक महीना, मतलब अभी से देखें तो आपके पास दो महीने का समय, मतलब पूरा पूरा दो महीने का समय आपके पास है। तो इस दो महीने में आपको प्रिपरेशन करनी है। इसी के साथ साथ कुछ लोग ये पूछ रहे हैं कि कौन-कौन इसमें अप्लाई करेगा, क्या CTET वाले अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो जैसे पहले ही राजस्थान सरकार ने भी ये चीज़ बोल दिया है कि जो लोग रीट प्री क्लियर किए हैं वही लोग इसमें फॉर्म फिल करेंगे। इसी के साथ एक क्वेश्चन और आ रहा है कि जो पहले से रीट क्लियर किए हुए हैं तो क्या वो इस बार आ सकते हैं। मतलब ये कि मान लीजिए reet 2021 वो क्लियर किए हों या 20 क्लियर किए हों प्री वाला, और इस बार reet 2022 प्री नहीं दिए हों, तो वो क्या रीट मेन एग्ज़ाम जो होगा उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसमें अपीयर हो सकते हैं। तो उनके लिए जो जवाब है, उनके लिए मैं अभी तक जहां तक मुझे जानकारी है कि वो लोग इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, वो लोग अपीयर नहीं हो पाएंगे, क्योंकि <clears throat> ये पहली बार हो रहा है रीट मेन, और इसके पहले रीट जो एक ही एग्ज़ाम होती थी उसी से काम चल जाता था वहाँ पे, उसी से काउंसलिंग वगैरह सब होती थी। लेकिन ये पहली बार ऐसा हो रहा है।
तो इस वजह से ऐसा नियम है कि वो लोग नहीं पार्टिसिपेट कर पाएंगे, वो लोग अपीयर नहीं हो पाएंगे एग्जाम में। जो रीट प्री 2022 क्लियर किए हैं वही इसमें जाएंगे, CTET वाले नहीं जाएंगे। जैसा कि यूपी में होता है कि यूपी टेट या CTET आप कोई एक पास हो तो आप सुपर टेट दे सकते हो। कभी भी आप यूपी टेट और CTET कभी कभी पास हो तो आप सुपर टेट दे सकते हैं। तो ये यूपी में होता है, वहाँ पे नहीं होता है। और आप लोग ये भी देख सकते हैं कि अभी धीरे धीरे हर स्टेट का जो टीचिंग वैकेंसी है वो निकल रहा है। डी ट्रिपल एस बी भी, डी ट्रिपल एस बी का भी आने वाला है, बहुत ही जल्दी आने वाला है, उसकी भी ध्यान आप लोग रखिएगा। यूपी में खैर पता नहीं क्या हुआ है, इसके लिए मैं कुछ आपको बताऊंगा, इन्फॉर्मेशन मुझे भी कुछ मिल रही है इसकी। और बिहार का तो भाई भगवान जाने, भगवान भी नहीं जानते, वहाँ की सरकार जानती है। भगवान भी अब उसमें मतलब वहाँ भगवान भी हमें लगता है फेल हो गए होंगे। ऐसी भाई गजब किए हुए हैं बिहार सरकार वाले, हद ही कर दिए हैं वो तो। तो चलिए, जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिल रही है और आप लोग भी कुछ पूछ रहे थे, इससे कुछ मैसेजेस आए थे मेरे पास, तो उसके लिए मैं ये क्लियर कर दिया। तो और भी जो क्वेश्चंस आपके डाउट हो वो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं या पर्सनल मैसेज Instagram, Telegram जहां मन करे आप लोग कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and thank you.